हेलो स्टुडेंट्स स्वागत एक पर फिर आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लोड किशना क्लासिज में आप सभी को पता ही है मैं जिते अंदर आपके लिए हर रोज लेकर आता हूँ हमारी English Grammar की क्लासिज आज उसी श्रेंड में हम आगे बढ़ेंगे आपको पता ही है पिछली क्लास में हमने कंप्लीट कर लिया था हमारा Present Perfect Tense तो आज उससे अगला टेंस Present Perfect Continuous Tense Present Perfect Continuous Tense देखिए इसके नाम में ही बहुत बड़ा राज चिपा हुआ है क्या चिपा हुआ देखिए एक Perfect Tense और Continuous Tense दोनों Tenses का मेल इस Tense के अंदर आपको मिलता है और दोनों ही Tenses की खूबी क्या है कि दोनों ही जो Tenses हैं वो एक दूसरे से बिलकुल विरोधी है यानि कि दोनों की ही जो Internal Qualities है वो एक दूसरे से बिलकुल अलग है जहां हमें Perfect Tense कहता है कि Perfect Tense के अंदर वर्ब की Third Form आने चाहिए वही Continuous Tense कहता है कि Continuous Tense के अंदर वर्ब की First Form प्लस Ing आना चाहिए अब देखिए ये English जिस किसी ने भी English Grammar को बनाया था ये उसकी बहुत बड़े कलाकारी थी कि उसने ऐसी दो चीज़ों को चोड़ दिया जो दोनों चीज़ें एक दूसरे को बिलकुल भी Satisfy नहीं कर रही है यानि कि Perfect और Continuous Tense का मेल करकर एक Tense बनाया गया जिसका नाम क्या रखा गया Present Perfect Continuous Tense अब क्या खुब है इस Tense के अंदर इस Tense के अंदर क्या है एक्चुल देखो एक्चुल में इस Tense के अंदर आपको बताया जाता है कि कोई भी ऐसा काम जो Past में शुरू हुआ था यानि कि Perfection उसका Perfection टाइम हमें बता है कि वो Past के अंदर शुरू हुआ था और वो काम अभी भी Continue है इसलिए क्या है वो Present Perfect Continuous Continue हो रहा है वो संटेंस हमारा वो जो भी काम है हमारा वो Continue चल रहा है तो यहां से सबसे पहले हम वही देखेंगे कि हमारा जब हिंदी में यह संटेंस अगर दी होंगे हमें इस संटेंस के अकोर्डिंग तो उन संटेंस के अंदर हमें क्या पहचानने को मिलेगा क्या मिलेगा प्रेजेंट पर्फेक्ट कॉंटिनियूस संटेंस का जो हिंदी का संटेंस होगा उसके अंदर आपको मिलेगा continuous के अंसार रहा और क्या मिल जाएगा साथ में perfect यानिक उसके शुरू होने का समय से रहा हूं से रही हूं से रहा है से रही है और साथ में से रहे है यानि कि अगर मैं अपने आप के लिए बोल रहा हूं तो मैं किसी भी काम को किसी एक perfect समय से जो past का जो समय है वहां से शुरू कर रहा हूं यानि कि उस समय से मैं उस काम को कर रहा हूं अगर कोई लड़की इसी बात को बोलेगी तो वो क्या बोलेगी से रही हूं से रहा है इसी तरह से रही है और से रहे है तो यह तो थी इस tense की हमारी हिंदी के sentences के अंदर पहचान क्या होगी अब इस tense के according जो sentences हमारे आएंगे उन sentences की formation क्या होगी हमारी वो sentences बनेंगे कैसे क्योंकि सबसे बड़ी चीज मैंने आपको बताई है न कि perfect tense और continuous tense इन दोनों tenses का male भी हमें दिखाना है इन दोनों tenses को जोड़ कर भी हमें दिखाना है कि किस तरीके से उनको जोड़ा जाएगा तो देखते हैं हम formations हमारी सबसे पहला sentence हमारा हर tense की तरह ही simple sentence simple sentence affirmative sentence आम तरह के जो वाक्या होते हैं किसी भी tense के वो sentences कैसे बनेंगे present perfect continuous tense के हमारे simple sentences देखी सबसे पहले वही चीज sentence को करने के लिए उसका subject सबसे उसके बाद उसके लिए हमारी जो helping verb है वो हमें perfect tense की हमने यहाँ पर helping वाब रखी है आप देखिए perfect tense कहता है verb की third form जैसे मैंने आपको पहले बताया है तो perfect tense को completion दिखाने के लिए क्या किया गया जोडने के लिए इस्तमाल किया गया बी का और बी की कौन सी form ली गई गई थार्ड फॉम क्योंकि B के अंदर एक ऐसी quality है जो इसके बीच में एक जोड का काम का सकती है जैसे आपने घरों में देखा ना हमारे पास pipe lines होती है जो पाणी बगारे के लिए हम लगाते है एक मोटी pipe पीछे से आती है अगर उसी pipe को किसी पतली pipe से connect करना है तो बीच में जोइंट होता है वो जो जोइंट करने के लिए जो लगाया जाता है हमारा dafür वो क्या होता है एक तरफ से और पीड़ा होता है और दोनों को जोड दे रहाता है वो दोनों pipes आपसमें connect कर जाती है जो आम तोर पर नहीं लगती कि आपसमें जुड सकती है तो ऐसी तरह से यह जॉइंट पैदा करने के लिए क्लिए क्लिए लगाया गया है यहाँ पर बीन लगाया गया है अब उस बीन ने क्या किया perfect tense को complete कर दिया satisfy कर दिया यहाँ कि perfect tense कहता है कि उसके अंदर has, have के साथ verb की third form होने चाहिए तो यह देखिए has, have प्लस b की third form क्या है be was, been तो perfect tense complete हो गया अब b के अंदर एक और खुबी है b के ही रूप होते है is, am, are, was, were जो हमने continuous tense के अंदर भी किये थे तो b के किसी रूप के साथ continuity वाली verb यानि की verb की first form प्लस ing भी लगाई जा सकती है तो continuous tense यहाँ से complete हो जाता है हमारा v1 प्लस ing जैसा मैंने आपको बताया था कि continuous tense के अंदर v1 प्लस ing लगाना होता है तो देखिए अब इस bean ने क्या किया इस bean ने perfect tense के लिए एक verb का काम किया जबकि continuous tense के लिए इसी bean ने क्या किया एक helping verb का काम किया तो यह जो bean था यह हमारा एक बहुत अच्छा joint बनकर यहाँ पर सामने आया एक ऐसा जोड बनकर सामने आया जिसने इन दोनों ही tenses को बहुत perfectly यहाँ पर जोड दिया चलिए formation में आके बढ़ते हैं अब क्या होगा object लेकिन ओर tenses की तरह यहीं पर यह tense खतम नहीं होता क्योंकि हमने इसकी जो पहचान पड़ी है वो क्या पड़ी है say यानि कि जो काम है वो किसना किसी समय से शुरू होता है उस समय को बताने के लिए हम इस्तमाल करते है since और for का since और for यहाँ पर इन दोनों का मतलब क्या होता है say आम तोर पर for के लिए बोलाज़ता है के लिए since को क्योंकि की तरह प्रयोकिया जाता है लेकिन यहाँ पर since और for दोनों का ही मतलब क्या हो जाता है से अब जो काम होगा वो किसी ना किसी टाइम से शुरू होगा कोई भी टाइम दिया होगा उस टाइम से वो काम शुरू हो रहा है तो उसके लिए हमने क्या लगा दिया यहां पर टाइम अब देखते हैं सेंटेंस के अंदर हमें क्या क्या क् पर have आएगा उस time पर has नहीं आएगा इन दोनों चीज़ों को हम पिछली क्लास में सीख चुके हैं कि कहां पर हमें has लगाना है कहां पर हमें have लगाना है एक बार मैं मोटा मोटा repeat कर देता हूं कहां पर लगाना है अगर आपका जो subject है अगर यह subject आपका third person singular third person singular यानि की he she it या कोई भी singular अगर noun आपकी होगी subject के रूप में तब आपको लगाना है क्या has otherwise अगर आपका subject कुछ भी होता है आपका subject first person हो second person हो third person का plural हो तो आपको क्या लगाना है have यह चीज़े हम पहले कर चुके हैं आगे आजाते हैं अब आगे जब आप इस stance के अंदर इसकी formation के अंदर आप आगे बढ़ोगे तो आगे एक और ऐसी चीज़ दिखाई देती है आपको जहां पर slash लगा हुआ है यह देखी सिंस और four के बीच में अब सिंस कहां आए four कहां है तो यह भी हमें पता लगाना होगा इसके बारे में अपने छोटी classes में बढ़ा होगा आहाम तोर पर बताया जाता है कि किसी निश्चित समय के लिए सिंस लगा दीजिए अनिश्चित समय के लिए four लगा दीजिए लेकिन कुछ students फिर confused रहते हैं कि किस समय को हम निश्चित मान कर चलें और किस समय को हम अनिश्चित मान कर चलें तो उसके लिए क्या करना है आप को उसके लिए इसे आप थोड़ा English में बढ़के देखिए उससे आपको यह और अच्छे से क्लिए रहता है देखिए दो चीजें होती है English के अंदर दो टम्स होती है एक होती है point of time point of time यानि कि एक fixed time fixed time कोई भी जैसे देखिए यह एक dot मैं लगाया इसे आप point बोल देते हैं जैसे यह dot है इस dot की कोई length, breadth, height कुछ भी नहीं है तो यानि कि fix है इसको मापने जासता है ऐसे जो fixed time होगा उसके साथ हम क्या लगाएंगे उसके साथ हम लगाएंगे क्या since कोई भी fixed time जैसे आपको किसी fixed time से बोला गया है आठ बजे से, सुबह से, सोंवार से, दिवाली से, न्यू इयर से तो वो एक fixed time period है कोई भी उस fixed time के लिए क्या लगाएंगे हम since लगाएंगे उसके बाद हमारे पास क्या आता है उसके बाद हमारे पास आता है period of time period of time, यानि कि कोई भी अनिस्चित तरह का समय जहां पर एक अवधी बन रही हो, एक period बन रहा हो एक समय अवधी खिच रही हो, जैसे मैंने अगर बोल दिया पांच मिनिट तो पांच मिनिट का मतलब क्या है, एक समय पीरियट बढ़ रहा है एक मिनिट, दो मिनिट, तीन मिनिट, चार मिनिट, इस तरह से, इस तरह सेगर मैंने बोल दिया एक मिनिट, तो उस एक मिनिट के अदर भी क्या है, 60 से किन्ट का भी एक टाइम आगे बढ़ रहा है तो जहाँ पर इस तरह से period of time आएगा वहाँ पर आप क्या लगाओगे वहाँ पर आप लगाओगे four तो ये तो हो गया हमारा since और four के बारे में अब हमारे sentence की जो formation है वो हमारी clear हो गई since कहां लगाना है में पता लग गया four कहां लगाना है में पता लग गया तो जैसे देखिए जैसे sentence मान लेजी आ गया कि बच्चा दो घंटे से रो रहा है कोई भी एक छोटा बच्चा दो घंटे से रो रहा है आप देखिए आ गया ना दो घंटे से तो एक समय आ गया हमारा जो मैंने आपको बताया कि perfect continuous tense के अंदर होता है और उसकी पहचान क्या होती है से रहा है अब इसमें आया ना देखिए बच्चा दो घंटे से रो रहा है तो से रहा है हमारी पहचान भी आ गया है अब इस sentence को हम complete करके देखते हैं subject क्या है हमारा कौन हो रहा है बच्चा बच्चा यानि कि कोई particular बच्चा है तो उसके हाथम दा लगा सकते है the child अब the child यानि कि singular है कोई एक ही बच्चा है अगर एक ही बच्चा तो क्या लगाएंगे उसके हाथम singular के साथ has फिर been अब क्या कर रहा है वो रो रहा है तो cry plus ing crying object नहीं दिया गया है कहां रो रहा है कमरे में रो रहा है बिस्तर पे रो रहा है ऐसा हमें नहीं दिया गया हमें कहा गया सिरफ कि बच्चा दो घंटे से रो रहा है तो object अगर नहीं है तो हम नहीं लगाएंगे उसको अब दो घंटे से दो घंटे एक time period बन रहा है एक समय की अवधी खिच रही है तो वहाँ पर हम क्या लगाएंगे वहाँ पर हम लगाएंगे 4, 4 कितने घंटे से रो रहा है 2 hours तो यह हो गया हमारा कि बच्चा 2 घंटे से रो रहा है subject यह helping verb हो गई हमारी यहाँ पर देखिए main verb plus ing हो गया हमारा object था नहीं तो since 4 में से 4 आया क्योंकि समय हमारा क्या था एक period of time के रूप में था तो यह बन गया हमारा simple sentence आगे बढ़ते हम अगला जो है अगली तरह का sentence हमारा होगा वो होगा negative sentence negative sentence negative मैंने आपको बताया है negation वाले sentences note जहां पर आजाता है नहीं जहां पर आजाता है तो मैंने आपको बताया है simple एक चीज कि आपको सिर्फ पता लगाना है कि उस note की जगें क्या है formation almost वही होती है सिर्फ उसमें उस note को एक जगें देकर वहाँ पर गुसाना होता है उस note को वहाँ पर लगाना होता और वो अगर आपके दिमाग में रहेगा तो मैंने आपको जैसे बताया है कि जो मैंने आपको starting में बताया था 48 sentences वो एक्चलन 48 ना होकर 10, 12 और 15 बनकर रह जाते हैं क्योंकि आपको same sentence के अंदर ही little bit changes करने होते हैं अब हमें करेंगे तो इसकी formation क्या होगी हमारी वही उपर के तरफ देखिए आप subject plus has और have अब मैंने आपको कल जो पिछली करास हमारी थी उसमें मैंने आपको बताया था कि note लगाने की perfect जगह कहा होती है helping verb के तुरंट बाद अब देखिए मैंने यहां आपको बताया कि इस perfect tense के लिए यह been एक तरह से main verb का का काम कर रही है जब यह एक तरह से main verb का का काम कर रही है तो हमारी helping verb कहां तक सीमित हो गई सिर्फ has और have तक तो यानि कि जो has और have आएगा उसके बाद हम क्या लगा देंगे not plus been plus v1 और ing plus वही object plus since और for plus time देखिए सारा कुछ वही चल रहा है सिर्फ एक note को specify करके हमने एक जगें दी है कि किस जगें पर note आना है exact जगें पर अगर हमने note का प्रयोग कर दिया तो हमारा जो simple sentence था वो क्या बन जाएगा negative बन जाएगा हमने एक example लिया कि वे सुबह से खेल रहे हैं होता है जिसे कई बार बच्चे सुबह से खेले ही जा रहे हैं बंदी नहीं हो रहे हैं तो वे सुबह से खेल रहे हैं अब कई बच्चों को लगते है कई बच्चे पूछते हैं कई बार कि सर सुबह तो हम good morning सुबह पांच बज़े भी बोल देते हैं सुबह दस बज़े भी गुड मॉर्निंग होता है सुबह हम नो बज़े भी गुड मॉर्निंग बोल रहे होते हैं तो सुबह तो एक लंबा टाइम पिरिएड हो गया सर अब टाइम पिरिएड के साथ तो क्या ना सी है लेकिन actual में क्या होता है किसी एक लंबे time period कोई कठा जोड़ कर एक नाम दे दिया जाता है जैसे आपका सुबह का है कि आप अकसर तो पहर के 12 बज़े से पहले का जो समय होता है उसमें आप good morning wish कर रहे होते हैं तो वो पूरा time period जो है उसको मिला कर एक fix नाम दे दिया गया यानिकि fix हो गया है और मैंने आपको पता है जब भी कोई time fix हो जाता है तो उसके साथ क्या आता है हमेशा since देखते हैं हम यहाँ पर क्या है वे सुबह से खेल रहे हैं वे क्या होगा वे यानिकि they अब दे के साथ has और have में से क्या लगेगा they के साथ लग जाएगा have क्यों लग जाएगा क्योंकि they हमारा क्या है third person plural है तो they have क्या है not वे सुबह से नहीं खेल रहे हैं negative है ना वारा इसलिए नहीं हो जाएगा वे सुबह से नहीं खेल रहे हैं तो they have not been खेलना यानि की play और साथ में क्या आगे हमारा ing क्या नहीं खेल रहे हैं they have not been playing cricket कब से नहीं खेल रहे हैं सुबह से और सुबह के साथ मैंने अभी आपको बताया क्या लगा देंगे हम since लगा देंगे कि वे सुबह से क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं तो since morning तो ये हो गया हमारा negative sentence बिल्कुल simple चीजों के साथ simple simple चीजों आपको ध्यान रखनी है और उनको simply आपको कर देना है कोई भी sentence आपका easily form हो जाएगा तो हमने simple sentence किया negative sentence किया अब अगली तरह का sentence हमारा आएगा अगली तरह का sentence आप सबी को अब तक तो पता हिलागा है कोई सा आएगा तो अगली तरह का sentence हम करेंगे अगला sentence हमारा आजाता है interrogative sentence हार tense की तरह ही इसके अंदर भी होता है interrogative sentences अब interrogative sentences कब बनते हैं मैंने आपको बता रखा है क्या बताया गया आपको कि कभी भी अगर किसी भी टेंस की जो helping verb अगर हमें पता लग गई और उस helping verb को हम उठा कर उसकी जेगे से अगर sentence के subject से पहले लगा दें यानि कि sentence के start में अगर हम लगा दें उस helping verb को तो वो sentence automatically क्या बन जाता है interrogative तो देखते हैं क्या होता है हमने helping verb क्या मान के रखी है यहाँ पर has और have plus subject plus क्या रहा है beam plus v1 और ing plus वही object वही हमारा since और for और साथ में कोई भी time formation तो यह हमारी formation होगी sentence कैसा है हमारा sentence हमारा interrogative है तो लास्ट में sign of interrogation लगा देंगे बस हमने क्या किया देखिए जो helping verb subject के बाद आ रही थी हमारी यह has यह have इसको हमने यहाँ से निकाला है और आगे ले आए है और sentence easily हमारा जो simple था या negative था वो interrogative या फिर negative के अंदर तब्दील हो जाता है तो देखिए का example के जरी इसको भी समझ लेते हैं example हमारा example क्या करें कोई एक random example उठाएंगे उसी तरह से जैसे क्या अध्यापक सुबह से पढ़ा रहा है सुबह से क्या अध्यापक पढ़ा रहा है तो क्या के लिए मैंने पताया कौन सा काम करती है वही हमारी जो helping पर होती है अध्यापक यानि की teacher टीचर यानि की singular किस person का third person का singular और third person singular के साथ क्या लगाते है हमेशा हम has the teacher उसके बाद क्या जाएगा हमारा बीन और क्या कर रहा है पढ़ाने का काम कर रहा है टीचर है तो पढ़ाने का काम करेगा जाहिर सी बात है has the teacher been teaching कब से पढ़ा रहा है सुबह से पढ़ा रहा है पढ़ाए जा रहा है तो has the teacher been teaching since morning इस तरह से बिल्कुल simply आप किसी भी sentence को बना सकते हो अगर आप हलकी हलकी जो changes आपको करने है उन basic बातों को अगर आप ध्यान रखोगे तो आप उनको आगे पीछे कहीं पर भी जैसे किया जाता है वैसा करके आप किसी भी sentence को बहुत इसली फोर्म कर सकते हो टैंसी को सिखना आपको लगेगा कि यह तो मेरे चुटकियों को कम था मैं तो वैसे घबराट में तक बैठा हुआ था चलिए आगे बढ़ते हैं आगे क्या देखिए आगे हैं हमारे पास interrogative negative sentence interrogative negative sentence जैसा हम पिछली classes में भी करते आए हैं interrogative negative यानि कि ऐसा sentence जिसमें interrogation तो ही है मतलब प्रशन तो पूँचा जा रहा है लेकिन साथ में क्या लगाया जा रहा है negation कि उस प्रशन को ही ना नहीं नो के साथ पूचा जा रहा है तो बनाते हैं हम देखिए इसकी भी formation वही होगा has या have हमारे शुरुवात में आ गए है plus subject हमने negative में क्या किया था has या have के बाद note लगाया था क्यों उस टाइम has या have हमारे subject के बाद थे अब हम has या have को आगे लेगे तो हमारा note तो वहीं बच गया यहां आ गया देखिए plus been v1 और ing plus object वही हमारा since या for plus time sign of interrogation तो यह हमारी formation हो गई interrogative negative की बस आपको ध्यान रखना है कि आपको यह note कहा लगाना है interrogative बनाने के लिए has या have आगे लेके आना है has आप क्योंकि subject के बाद आम तो पर simple sentences में लगते हैं तो उसको हम यहां से निकाल के ले गए तो जो note बचेगा वो कहा बचेगा subject के तुरंत बाद तो यह बन जाएगा हमारा interrogative negative sentence तो उसी तरीके से हम यहां पर भी एक example करके देखते हैं किसी एक sentence को हम randomly change करके देखते हैं क्या हम उसे इस formation के हिसाब से change कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं तो एक example लेते हैं क्या हम पांच दिन से बाहर नहीं निकल रहे हैं या फिर क्या हम पांच दिन से बाहर नहीं जा रहे हैं तो क्या हो जाएगा हम यानि की first person plural तो क्या लगेगा have not been कहा नहीं जा रहे हम बाहर नहीं जा रहे हैं गोइंग आउटसाइड have we not been going आउटसाइड कबसे नहीं जा रहे हैं फांस दिन से, फांस दिन मैंने आपको बताया है क्या हो जाता है पांस दिन हमारा एक time period four, five days कि हम क्या पांस दिन से हम बाहर नहीं जा रहे हैं तो ये हो गई हमारी इस टेंस की सारी की सारी फॉर्मेशन्स जिसमें दो तिन चीजे में बात ध्यान रखने की थी, सबसे पहली चीज परफेक्ट टेंस और कॉंटिनेस टेंस को जोड़ा गया, जोड़ने के लिए किस चीज़ का इस्तमाल किया गया, एक बीन लगा दिया गया ताकि परफेक्ट टेंस की भी जरूर्त पूरी हो जाए, और कॉंटिनेस टेंस की भी जरूर्त पूरी हो जाए, निकि दोनों टेंस की फॉर्मेशन एक तरह से कम्प्लीट दिखे, उसके अलावा हमारे पास क्या में चीज आई, उसके लावा हमारे पास में चीज आई, सिंस और फॉर का प्रयोग सिंस और फॉर का प्रयोग हमने सिखा, कि अगर कोई पॉइंट ओफ टाइम यह निकि कोई फिक्स टाइम है, तो वहाँ पर क्या लगाएंगे, हम सिंस लगाएंगे अगर कहीं पर कोई पीरियड ओफ टाइम है जहां पर टाइम की एक अवधी बन रही है वहाँ पर हम क्या लगाएंगे, फॉर लगाएंगे तो यह इस तरह से हमने सिंपली इस टेंस की सारी की सारी फॉर्मेशन को हमने कर लिया, अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा काम क्या है अगला हमारा काम वही है कि हमारे जो एक्जाम में जिस तरह के सेंटेंस पूछे जाते हैं अक्सर क्या होता है, हर्याना बोड की एकेडमी क्लासिज के अंदर टैंथ हो, प्लस टू हो, या non board classes भी हो उसके जो exams होते हैं उसमें perfect continuous tense का कोई ना कोई sentence अक्सर पूछ लिया जाता है चाहे वो present perfect continuous हो या फिर आगे चल कर आपका आएगा past perfect continuous तो उसका कोई ना कोई एक sentence अक्सर पूछ लिया जाता है board classes में भी non board classes में तो हमें बहुत अच्छे से आना चाहिए simple सी जीज़ है जो मैंने starting में ही आपको इस sentence के बारें बताई थी एक ही simple से हमारा प्रियोग है वो क्या है कि अगर कोई भी काम ऐसा है जो past से शुरू हुआ और अभी तक चल रहा है किसी में अगर ऐसी जलक मिल रही है किसी काम के अंदर कि जो past से शुरू होकर अभी तक भी चल रहा है तो वहां पर हम क्या लगा देंगे present perfect continuous tense अब इसी तरह से अग्गे जब हमारा आएगा past perfect continuous tense तो उसकी formation भी लगबग ऐसी होती है बस उसमें थोड़ा सा change आ जाता है यूज भी लगबग से मिल रहा है तो उसमें सिर्फ क्या होगा उसमें होगा कि sentence वही past से शुरू होगा continue होगा past के दोरान है यानि कि उस sentence के अंदर आपको past से related कोई ना कोई time phrase आपको मिलेगा अगर past से related कोई भी time phrase नहीं मिल रहा आपको और आपको लग रहा है कि वो काम हमारा जो है वो past से शुरू होकर continuity में है तो वहाँ पर क्या आएगा present perfect continuous आएगा जैसे एक example के तोर पर हम कर लेते हैं सिदा हमारा example क्या बन जाएगा I have been waiting for him subject have been verb ing object I have been waiting for him कब से वेट कर रहा हूं for two hours अब देखिए मेरा काम शुरू हुआ था दो घंटे पहले से यनिकी past से शुरू हुआ था और अभी तक भी continue चल रहा है तो ऐसी अगर कोई चीज आ जा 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 है और अभी वर्व दी जाएगी जैसे इसके अंदर वेट है तो यहां पर वर्व की first form आपको दी जाएगी आपने जैसे ही देखा कि काम ऐसा हो रहा है जो पास से शुरू होकर अभी भी continue है तो उसके अंदर आप तुरंत क्या बर्दोगे present perfect continuous tense की जो वर्व formation होती है वो आप उसके अं हो जाएगा तो ऐसा हम नहीं करेंगे आज present tense की class present test हमारा complete हो गया है अगली class में हम past tense करेंगे hopefully आप लोग follow कर रहे होंगे चीजों को देख रहे होंगे समझ रहे होंगे अगर फिर भी किसी भी बच्चे को किसी तने की कोई problem आती है तो आप कभी भी हमसे call करके message की दुरू है कभी भी आप हमसे पूछ सकते हो comment box में अपने comment छोड़ सकते हो thank you हम आज की class को यहीं पर off करते है करते हैं